बहुत स्वागत आपका नमस्कार आप देख रहे हैं सबसे बड़ा खाड़ा मैं हूँ आपके साथ शल्पा पैंजोरा पेपर्स लीक से दुनिया भर में हर कंप मज़ा हुआ है रूस की बात कर ले रिटेन की बात कर ले पाकिस्तान तुर्की केनिया जोर्डन सहीद बहुत लंब बिले से कुल मिलाकर 117 देशों के 330 राजनेताओं की पोल खुली है इन इताओं ने शल्प कंपनिया बनाने, फार्म और ट्रस्ट खाड़े करने, संपत्यों में निवेश करने के लिए लाखों करोड रुपे के लिए इन देन चिपाए पैंजोरा पेपर्स लीक में 64 लाख दस्तावेस है, तक्रिबन 30 लाख तस्वीरे हैं और करीब 5 लाख स्प्रेडशीट्स है, अभी तक सामने आए तक्त्यों में कई नामी हस्तियों से जुड़े वे खुलासे वे हैं लीक फाइलों के जरीए 90 देशों के 330 से भी ज़्यादा राश्रिताओं के सीक्रेड ओफ्शूर कंपनियों के जरीए संपत्ती चिपाने की बात सामने आए जॉड़न के सुल्टान के अमेरिका और यूके में गुप्त रुप से प्रोपर्टीज खरीदने का भी पता चला है अजर बैजान में सत्धाधारी परिवार ने यूके में 400 मिलियन पॉंड से ज्यादे की प्रोपर्टी डिल्स करा की है इस बारे में जौनकारी हुई है चेक प्राइम मिनिस्टर ने भी ऑफशूर इंवेस्टमेंस की जौनकारी नहीं दी है उन्होंने भी चिपाया है यही नहीं के नियाई राश्चिपती के परिवार ने भी दशुकों तक ओफशूर कंपनियों का मालिकाना हग अपने पास रखा लेकिन जौनकारी किसी को नहीं होने थी रिपोर्ट्स में पी एन्बी घोटाले के आरोपी नीरव मोधी की पहन पूरवी मोधी क्रिकेच लीचेंड सचिन तेंदूलकर, बिजनसमेन अनिलंबानी, पाप सिंगर शकीरा, पॉलिटीशियन टोनी ब्लेयर सहीद सैकडो दिगजो के नाम शामिल है ऐसे में बड़ा सवार, कैसे अकूच संपत्यों के माली कानून की कमियों का फाइदा उठा कर आम आदमी से भी कम टेक्स दे जाते हैं कैसे एक काले धन को दुनिया की नजरों से छिपा कर रख लेते हैं क्योंकि भारत के भी ऐसे तीन सो लोगों के नाम इस लिस्ट में शामिल है आज की चर्चा इसे मुद्देव है तो इन पेपर्स के सामनी आने के बाद सवाल खड़ा होता हुआ पैंजोरा पेपर्स लीक से क्यों मचा है अंकावा काले धन के आखिर कितने कुबेर है और ये सारे कुबेर जिनके इस लिस्ट में नाम है अब वो बेनकाब होते हैं करें दुन्या को उनके बारे में पता लगेंगा देश का पैसा विदेश झयों भेजां यही मुद्पूर्ण सबाल क्यों इस पैसे का इस्टमाल अपने अपने देश के भलै की लिए किया जा सकता था वैत्षी क्ली की आ जा सकता था को रोटका यंशे जो खायब कर्वा रही है इन मेशामिल है लुक्राइन को दो दो क्रिस्वी पर देश पर आहिं कुषाम तर सथ को सोल – ah अज इनमी त्माम सवाल से जवाब खुचने का we Mila Shis नूस स्वा जोड़े वे बहुत स्वागत आपका अच्छास्त्री विवेक सिंग भी हमारे साथ इस समय उपस्थित हैं आपका भी बहुत-बहुत स्वागत करती हूं सबसे पहले अश्वनी राना जी आपका रुक करना चाहूंगी आपसे समझना चाहूंगी यह जो पैंजोरा पेपर्स लीक मामला उचागर हुआ है यह दस्तावेश जो दुनिया के सामने आचुके हैं इनकी वज़े से हंगामा इतना क्यों मचा हुआ है जिंजिन लोगों का इस लिस में नाम शामिल है उन्हें डर क्यों लग रहा है जरा समझाइए आम शब्दों मे जो आम लोगों के लिए राव पेपर्स का डिल्ग इस नामें बहुत बड़े नामी ग्रामी लोगों के नाम आए लेकिन च्छी साल बीच जाने के बाद उन लोगों पर क्या करवाए हुई किसी को कोई पता नहीं तो आज वो क्यों डरेंगे जम उनको पता है कि हमने पहले भी किया हम अब भी कर रहे हैं देश के कुछ कानून ऐसे हैं कि जिसके राते उसको छूट मिली हुई है वो शेल कंपनियों के द्वारा हावाला के द्वारा यहां का जो पैसा है अपना वो दूसरे ऐसे देशों में ले जाते हैं जहां पर टेक्स नहीं देना पड़ता तो इसके लिए सरकार को सोचना पड़ेगा कि ऐसा क्यों हो रहा है यहां का पैसा वहां क्यों जा रहा है और जब तक कुछ लोगों के अगेंस्ट कारवाई सक्ती से नहीं होगी इसके उपर यह इनमें दिन बढ़ता ज कि यरूरता है एक आद्मी जो है जो टेक्स पिर है लेता है उसका सेलरी से इंकम टेक्स अपने अपकर जाता है जो विचारा पैंशनर एफडी बैंक में रखता है उसका टीडियस कट जाता है लेकिन इतने बड़े बड़े लोग और हम उनकी पूझा करते हैं उनको भगव प्रवाइब नहीं है यह जो पैसा आपने सही कहा कि अगर इस देश की उन्दती के लिए लगता है कि देश में बहुत अच्छा हो सकता था टेक्स कितना सरकार को भी सोचना होगा कि हमें टेक्स बलाब स्लैब में कुछ बद्राव करना होगा कि आप जत्ता कमाना कमाई है लेकिन थोड़ा सा टेक्स देते रही है तो मुझे लगता है कि बहुत सारी चीजों के उपर सोचने की जरूरत है और उसके ओपर कारेवाई करने की जरूरत है और वह कैसे होगी उसका जवाब में खेंशन इसलोंगी लेकिन उससे पहले विवेक सिंग आपका अरू करते वे विवेक जी सबसे पहले तो यह जो कुछ है टाम से आप लोगों को टम समझाई जैसे कि ओफ्शोर कंपनिया यह कि क्या होती है कैसे बनती है कैसे काम करती है और क्या यह पूरा मामला यह जो तमान नहीं से कहा जा रहा है यह टेक्स शोरी से जुड़ा हुआ ही है हम सही समझ रहे हैं सही देख रहे हैं विवेग जी आपको मेरी आवाज मिल पारी है मेरा प्रश्ण आपसी यह है कि यह जो पेपर्स लीक मामला सामने आया है यह दस्तावेश दुनिया के सामने जो उजागर हुए है क्या वाकरी में यह टेक्स शोरी से जुड़े वे मामला है इसे उस तरह से देखा जा सकता है और यह ओफशोर कंपनिया कैसे इसमें सहिव करती है कैसे कंपनिया बनती है बिना स्टाफ के बिना ओफिस के कैसे काम करती है देखिए जो ऐसी जो कंपनी जे इनका यही मकसद होता है खास करके टैक्स को चोली करने के लिए और अपने इन्वेस्टमेंट को खास करके कालर खन को कैसे सफेथ करें अब देखिए यह कंपनी रिजिस्ट्रेट तो होती है लेकिर यह कोई कारो बार नहीं अब देखिए समस्क्याया है कि यह जो पैंडोरा पेपर जो अभी मामला आया है आज उठा है इसमें अगर आप देखेंगे तो इसमें बहुत जादा जो है प्रॉब्लम हो रहा है अब प्रॉब्लम इसलिए हो रहा है क्योंकि लगा कार जो है इसमें से काम चालू रहा देखिए यह जो इंटर्मेशनल जो आईजी एक है यह लगा काम कर रही थे बहुत प्रॉब्लम पत्रकार इसमें लगे थे और पूरी नहीं जात करने के बाद आया है अब देखिए पैसे देशों के आपने शुरुबात मताया है कि आज़े जादा रहे के लोग इसमें सामीने है क्योंकि कहीं ने कहीं अपने काला धन को सभ्वेश करने के लिए आज़े जो है और शोर कंपनीज को बनाए या ट्रस को बनाए और उसकी थे थू अपने पैसे क बागा रहे जो है इसमें बहुत बड़ी बड़ी नाम आज़े आप देखिए अगर इसमें सब कुछ हो गया हमारी अगंसी तो पता कैसे नहीं गगा है अगर आप इसमें जेखेंगे तो इसमें बड़ी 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 रेविन्यू जो ऑफिचर्स है इसके बावर टैक्स कमिश्णर है इन लोगों का भी इसमें नाम है तो जहां पर इसने सारे लोगों का नाम है जो कि इस दिवार से जो जिनकी की काम है ऐसे अगर कुछ होता जो सुचना है तो संत्रतक तो जाए ऐसे लोग पर जब जो इनकम टैक्स कमिश्णर है रेविन्यू के ओपीसर से और बड़े-बड़े जो नेता हैं मंत्री है यह लोग और चास करके गिल्कों कि हम भगवार के रूप में पूछते है ऐसे लोग जब है और खास करके जो ए करेंगे और बाद में ओ साला धन जो है उससे धनकरूप में हो जाएगा और जब से लोग जब से लोग मोटिवेट होते हैं ऐसे लोगों का जो है ज्यान बड़ता है और वो चाहते हैं तुदको कुछ होगा तो इस बार कारवाई सब्सक्राइब और इसे पार के वो लोग फाइदा उठाते हैं ठीक है विवेक सिंग जी आओंगे आपके पास लोटोंगे आपके पास हमारे साथ स्वाती मलिक जी भी जुड़ी हुई है कॉंग्रेस के तरफ से जी स्वाती जी यह हमारे देश के इतने बड़े-बड़े कोई नहीं रोख पा रहा है खामियाज़ जाहिर तोर पर देश को और आम जुनता को भुगता पड़ता है और भुगत भी रही है लेकिन कंट्रोल किसी का नहीं है आप इसे किस तरह से देख रही है देखिए आप इन नामों को अगर देखेंगे इसमें अदानी हैं, अम्बानी हैं, अम्बानी हैं, देया तो पीपल ये वो ही लोग हैं जो आज के दिन हमारे प्रधान मंत्री के एलेक्शन को फैनांस करते हैं, रैली में उनके अदानी के एरो प्लेन में बैटके, नरेंदर म आ रहे हैं, आप 2015 में जैसे अभी अश्री राना जी ने भी बोला कि 2015 में कुछ नहीं वा, उस समय के नामों को देख लीजिए, और ये जितने भी आज के दिन नामें, इनकी एक स्ट्रिक्ट इन्वेस्टिकेशन होनी चाहिए, और वो बड़ी ट्रांस्पेरिन तरीके से हो होनी चाहिए, मैं तो कहती हूँ कि सिटिंग सुप्रीम को जज के अंडर होनी चाहिए ये, क्योंकि देखे जो भी इनोंने बनाया है कि इसके जांच होगी, वो जांच में कौन ऑफिसर है, कैसे ऑफिसर नहीं है, वो सरकारी ऑफिसर होंगे, यह सब इंटेग्रिटी को कि यह जनता का पैसा है, जो बाहर गया है, अगर यही पैसा यहां यूज किया गया होता, तो बहुत बढ़े हमारे देश्की और तरक्की होती है लेकिन अदानी जी क्या कर रहे है, पैसा कमा यहां से रहे हैं, भेज विदेश में रहे हैं, अनिल अंबानी जी अपने आपको बैंकरप्ट बोल देते हैं, लेकिन कमाया यहां पे भेजा वहां पे, तो इस समय सरकार को ऐसी जाज करनी चाहिए, जो एक स्ट्रिक्ट हो, ऐध तक कि उसमें हुआ भी क्या है और जो भी कहिए देखे जनता की जो मेमरी है ना बड़ी शौट पीरियड लिमिट बड़ी लिमिटेड रहती है तो यह थोड़ा शोर होता है बैठ जाते हैं लेकिन अगर पनामा में जो काम हुआ था उसके अगर कोई एक कॉंक्रीट यह लोग इनलों का नाम है इसमें लोगों तो हमारी देख रहे करने चाहिए तो हम उच्छा कर ले और तकरीबन तीन सो के आजपास अधिकारी लोगों का इस लिस्ट में नाम शामिल है लोटूंगी आपके पास केमचन शर्माजी जवाद देने के लिए हमारे साथ इस खुलासे को आप देख रही है तो आप ऐसे दर-दर की बातें करेंगे तो आपको पता चलेगा कि गांधी परवार इसमें बहुत जादा तक गुसा हुआ है और जितना पैसा गांधी परवानिया कोंगरे से नेताओं ने देश के बार लिया ले गए उतना साथ ही आप किसी व्यक्ति को पिंपोइंट कर सकते हो हमारी सरकार जो है वो जो बिदेश में अपने पैसे को ले जाते हैं या टेक्स चोली करते हैं या काला धन जमा करते हैं उन्ते जवदस तरीके से कारवाई कर रही है उसी का परणाम है कि विजय मालिया की जो recovery है वो से रह जाकर उसे ज़्यादा की recovery विजय मालिया से हो यह उसकी assets को सेल करके भारत में हमारे सरकार की बज़े से जो चोर है वह हमसे settlement कर लो और हमें आप भारत में राके सजा मत दो यह Congress का राज नहीं है यह मोधी जी का राज है मोधी जी के राज में किसी भी चोर को बखता नहीं जाएगा investigation होगी जिसने भी गल्ची की होगी जिसने भी चोरी की होगी जिसने भी fraud किया है वो कोई भी हो किसी को भी बक्षा नहीं जाएगा सब पे कारवाई होगी जरूर कारवाई होगी किसी को बक्षा नहीं जाएगा आप थोड़ा से तुनान रखेंगा इस वाल आप से पूछ रहे हैं कि आप उनको कैसे बूल गई इस चुर्च में जितने नाम है सबका एंक्लूओ होना चाहिए मैंने तु नहीं बोला कि सथी खरमाजी का नाम का जाएगे जहांच अगर एक जनने की रोकने को तो किसी मैं नहीं बोला, मैंने क्या बोला, मैंने बोला, ट्रांस्परेंट जान्ट होने चाहिए, यह था पता चलेगा, और जिसमें गलत किया है, उसको सजा भी मिलनी चाहिए, रही बात इनोंने जो बोला, देखे, 2014 में जभी आये थे, 2014 में जब आये थे, इनोंने कहा था कि जितना भी Swiss account में बाहर विदेट में जितना पैसा है, वो पैसा हम ले कि आएंगे, वो तो पैसा हमारे अकाउंट में किसी के आया नहीं, 16,000, 8,000 अजो भी इसका आमाउन था, वो तो किसी के आकाउंट में आया नहीं कि यहां का पैसा कि ब्गर scholar क्यानि कि इंका चल कंट करो अधिया में यह जाने कैसे हैं काला धन जमा कैसे करने दिया जाता है क्यों उस पर लगाम नहीं लग पाती है ये सवाल मेरा दोनों पक्षों से है दोनों पार्टियोंसे है है लगानी चाई लियों У арbu कानून की कमी है उसे दुरिष्ट करने के लिए क्या कोशिश आपकी तरफ से की कही है जिसका फायदा ये तमाम लोग अब तक उठाते आए हैं जो लोग बचे हैं उनको भारत लाए जाएगा सकते सकते जाएगी यह सरकार किसी को फोड़ने वाली नहीं है क्या वो कॉंग्रेसी नेता हो जाएगा मनेश गुपता जी जुट चुके हैं अच्छास्त्री है मनेश भी बहुत स्वागत करती हैं आपका इस खाच चर्चा में आप बताएं आप समझाएं पैंज़रा पेपर्स लीक मामले के बाद इन तमाम लोगों के जो नाम उचागर हुए हैं यह जो पूरा मामला निकल कर सामने आया है किस तरह से गैर कानूनी तरीके से काले धन को एकटा किया जाता है ओफ्शूर कंपनियों के हवाले से इनके सहारे इनके नाम पर यह पैसा देश की तरक्य के लिए इस्तमाल किया जा सकता था औरना काल में ईसने में यूज हो सकता था लेकिन हुआ नहीं कैसे कंपनिया काम करती है कैसी देश की पूरे सिस्टेम को धोखा दिया जाता है ज़रा आम लोगों को समझाइए मनेश गुपतार पड़ी सिंपल तरीके समझे पैंडोरा हो या पनामा लीक्ष हो या ऑफशोर किसी और कंपनी में फंड की बात हो सबसे पहले अगर हम बात करें कि यह फंड कर्स क्या है तो यह फंड का सोर्स इंडिया है तो आप समझें पैसा कहां से आया एक्जामपल से समझते है जैसे एक आसर पंदर साल पहले कमपनी मंती हैं मोर्जर वियर कंपनी की बास 59 नेटवर्ट i में माहिं पता है लेकर लेकिन कंपनी को पांचार करोओ आं लॐन मिल जाता है कंपनी को 5–5 क्रोओ के बाद del k family home yeah किसे लोन यह दिया जब वो एंगीव नहीं थे किसने लोन दिया नहीं थे किसने लोन दिया क्यों लोन दिया किसकी जिम्मेवारी क्या थी और कॉलक्टिव बैंकों की जिम्मेवारी क्या थी यह चेक करने की जरूवत है उसके बाद इस टेल रिपोर्ट जो भूई करने की जरूएता है कि वह पैसा निकला कैसे और वह पैसा किसके बबों निकल के पैसा कनवा दूआ तो वह कैश की शेप में आ गया निकली चीज़े खरी दी गई और बेंडर से पेमेंट लेके वह कैश करिये हो गया अब उस कैस को हवाला के चरिये अब यह यह को मैं लोगों के साथ हमीरो के लिक चार नियम आम लोगों के लिए कुछ और नियम इस तरह से देखा जए से इसमें नियम का सिस्टम नहीं है इसमें जो पैसा नंबर दो से या तो कहीं फ्रॉड कर रहा है या वो इंकम टेक्स नहीं दे रहा है या गयर कानून तरीके से चाहे चोरी जगेती इसी तरीके से कमा रहा है वो तो बिना हात लगाए खुमा फिड़ाकर विदेशों में पर शेल मुखोटा बेख्तियों के नाम पर लगा दिया गया और जब लोग बिदेश जाएंगे तो उनके बच्चे बिदेश चाहेंगे तो वो इस पैसे से एंजोई करेंगे बिल्कुल अपनों बढ़ाता सिक्योर करने के लिए ये सा वा अपनी टेक्स के पैसे बिना टे इसके लिए सबसे बड़ा तरीका जो पुर्ण मंत्री स्री नरेंद्र बोदी जी निकाला जी हो हर चीज को डिजिटाइज किया जाए आप देखें इंकम टेक्स में और कंपनी एक्ट में जितनी चीजे लगातार ओन-लाइन होती जा रही है जिस तरीके से प्वेमेंट ओन कर दो आपके बैंक एक आप उसे कैस्में कर पाएंगी तो ऐसे अगर देखें तो इफेक्टिवली आने वाले समय में यह समस्यां आएंगी निए जो आज हम समस्यां देख रहे हैं वो साथ साल जसाल बारे साल पुराना जो लोगों ने पैसे कमाया अगर हम किसी खिलारी की जो आज रिटायर है तो जसाल बेले वो खेलता था था पैसा एंड़ाने वाद निकल के आ रहे हैं कहीं आप इसे सरकार के सफलता के तौर पर लिए और एसे में अश्वनिराना जी में आप से ठीक हैं और अओंगी यह साल आपके पास अश्वनिराना जी मुझे ब्रेक पर जाना उगले कि पर जाने से पहले जड़ा मुझे बता दीजी कि कैसे राइ का पहाड बना दिया जाता है यानि कि बैंक की घलती होती है सिस्टम पूरे की पूरा इसमें मिला हुआ है जिस्टम की लूप ब्पोल की घलती होती है जिस वज़े से इन लोगों की इतनी हिमण बढ़ जाती है लोन देने का तरीका वो बड़ा जा चुका है यह पूराने तरीकों से समय में जो फोन बैंकिंग के द्वारा सरकार के दवाफ के कारण जो है यह लोन ऐसी सी कम अम उद्वियर की बात कर रहे हैं तो किस समय का बात है ऐसे और मल्या को पैसा सबक लेते वे अब रिफॉर्म लाया गया है और आगे से ऐसा नहीं होगा यह तरफ से दी गई है सरकार जो है आज वो सही दिशा में जा रही है लेकिन जो पुराने पापी है जिन लोगों ने पुराने पाप किया है उनकर पर भी कारेवाई बहुत जरूरी है ताकि बाकी लोगों को तभी सबक मिलेगा कि अब ऐसे लोगों के ओपर कारेवाई हो ठीक है विवेट जी कुछ कहना चारे विवेट जल्दी से इसके बाट मुझे ब्रेक पर जाना होगा देखिए शिल्पा जी एक बहुत महत्पूर बात जया है कि देखिए अभी आपने का कैसे इसको रोका जा सकता है देखिए इंपोर्टेंट समझना एक है कि शल्प कंपनी जा ओप जो है ओप्शोर कंपनी वो देश में अगर उसको बिएश में बना दिये तो ओप्शोर हो गई जो हम ब्रैक मनी को वाइट मनी में अब्दील कर रहे है अब जो पैंदॉरा पेपर लीव मामला आया है इसमें यही बपाया गया है कैसे यहां के लोगों ने ट्रस्ट बनाया जिए पिर पैसे आप शोर जो है शेल कंपनी बनाके उन्होंने जो है पैसा वहां पे लगाया और उसके बाद उस पैसे को एक तो टैक्स के चोड़ी किया और इसमें देखे सब मिले हुए लोग है ऐसे एक दो कोई लोग नहीं करते हैं इसमें बहुत नंबी चेन होती है और सब कर्पने कमिशन होता है पूरी तरह से यह मामला सीक्रेट होता है लेकिन अब यह सीक्रेट उजागर हो गया है अठारा महिनों की जाच के बाद ये खुलासा किया गया है 117 देशों के 600 से ज्यादा पत्रकारों ने ये खुलासा किया है अठारा महिनों की मेहनत के बाद फिलाल आब सभी मेमान मेरे साथ बन रहे मुझे यहां पर रुकना होगा एक होना के खिलाफ लेडने में स्कूलों में हॉस्पिटल्स में जलवायू परिवर्तन के मुद्टे पर लेकिन यी कैसे हो पाएगा कैसे किया जा सकता है वाक्षोट सब्रेका लोटेंगे चल्द बढ़ाएंगे चर्चा को यहीं से बाद बहुत सबागत आप देख रहे हैं स पैसलर कलेधन के कितने कुबेर हैं देश का पैसा विदेश क्यों भीजा जा रहा है और उसे रोका क्यों नहीं जा पा रहा है भगवान क्यों फज़े टेक्स्वारी में यानि कि सचिन तेंदूल कर नाम भीस लिस में शामिल है सवाल उन पर भी खड़े हो रही है दिवालि टेक्स्वारी की चिंगारी कब तक बड़ेगी देश पर भारी आज इनी तमाम सवालों के जवाब खोचने के हम लगातार कर रहे हैं कोशिश मेरे साथ एक पुरा खास पैनल बना हुए पर फिसे पैनल के पार जाते हुए पैनल में इस समय हमारे साथ सुप्रीम कोड के टेक्स का इससे नुकसान हो रहा है और अब यह आकड़े यह पूरा मामला दुनिया के सामने आ चुका है आप मुझे बताए कि कैसे कानून को धोका दिया जाता है कैसे कानून की लूप होल्स का फाइदा उठाकर अमीर जादे और अमीर होते जा रही है और आमजरता कहीं कहीं पिस्ति है देश को नुकसान होता है अगला इंटरेशनल लाकेट है और अगर जी करते हैं और यूज करने के बाद मुझे ना आवाज है चीक है मैं अपनी टेक्निकल टीम को बोलोंगी एक प्रोब्लम वह सोट आउट करेंगे प्लीज कॉंचिलिए ओक है तो यह थोड़ी थोड़ी कंपनी बनाके जो फार्म करना इस जो कुछर आया है भारत के या और देश से दूसरे देश भेजना काम करना और इस तरह कि ट्रेड में बहुत भेड़ सारे लोग इंवाल्व हो गया और खासवर से इसमें कई तो जगह देखने को मिला है जो सरकारों में पुलीज प्रेशाषन में चिपे हुए लोग हैं और इनको खोजना डूबना एजनसियों के दिनल हो जाता है इसरकार चलाने तक में इनका पुरे खेले अच्छार रहते हैं ऑर वह बच कर रहते हैं। सबस्क्ताइब कुछ लगना चाहिए वहारे डेति की और देश में भी अभी नहीं लगाई तो लेकि एक इन्दिशनल कम्मणिटी को झरूर चुछना चाहिए और इस Looks पर हुए इस तरह कि काम करते हैं कारोबार करते हैं टेक्स की चोरी करते हैं अब आपको देखने को मिलेगा इंडिया में ज्यादा बढ़ोत्री हुई है कि लोगों को पकड़ पकड़ के पुलिस जेल में भी भी बेज रही है उसके बाद भी इस तरह की थौड कंपनियां इस सिस्टर कंपनियां जिसको कहते हैं सिस्टर कंसरन कंपनियां इस देश में काम कर रहे हैं बात जरूरी है कि मजबूत कानून की भी आवशक्ता है कानून को और अधिक स्ट्रॉंग किये जाना इस समय वक्त की दरकार आप बता रहे हैं मनिश कुपता जी कुछ कहना चाह रह अभी मैंने बात पूरी किसके बाद मैं विवेट जी के पास जाती हूं जिसमें पैसे का आवगावन होता था यानि जैसे हमने चाइना से कोई माल एक लाग रुबे का करना है और चैना में हमनेड भेच कर लाइं अब इसको कर लिए 22 सरकार डी को में हरने का वहां पर इंपर्ट रहें और इंडिया माल नहीं कि तरीका है कि यह सब कुछ पहले का मामला है अब काफी हद तक कंच्रोल किया जा चुका है अब समभव तहां आगे असे मामले नहीं पड़ेंगे एक जरूरी नोटीफिकेशन मोधी सरकार लेके आई थी, जिसकी वजह से एक्सपोर्ट में और इंपोर्ट में जो अंडर विलिंग के वजह से कस्टम डूटी के छोरी होती थी, और साइमने इसलिए हवाला के जरिये पैसे का जो ट्रांस्फर होता था, दोनों के बड़ी बा दाक्यार मैं रहुति, इने की मैं हमने पित के मारस सेसे का जो विलिलियूरी दिए, आपको आप मुल चूक परिवर्तन करने पढ़ेंगे, खास करकिंग से सबसे चूपी बात नहीं है तो हवाला के जरीए पैसे का ड़ांजेक्षण होता है और आप तक जब तक उकान्टीय नहीं प्सक्रांद्टोर्य सब्क्राइब चाहे इंवेस्ट में से होग या चाहे चाहेaround गजोड़े हो यह लोग है तब तक आप कि पूरा किया सकता है थीख रहा है कि अपिशाओ बता दी है खेंचन शर्माजी अब बताईए कि कैसे इन चीज़ों को पूरा किया जा सकता है कैसे इन लोगों पचार के तहती से अंजाम देते हैं कि अ कि शर्मजी अगर मेरी आवाज आपको मिल रही है तो बताइए ऐसे ब्रश्ट लोगों को कैसे पकड़ा जाए आपका सिस्टम क्या करेगा आपकी सरकार कितने सक्ट तरीके से आगे कानून बनाएगी ताकि लोगों की हिम्मत ना हो स सब्सक्राइब ने बताया कि इसे सरकार को फाइदा नहीं होता है निकल के आरे है पुरानी बीमारिया है यह सरकार लगातार कदम उठा रही है चाहे दोनों साइड के विल्की मैचिंग हो या लाखों के संख्याओं में मेरे बाद जो डेटा है उसके उनसाज 6,80,000 के तरह लिए चाहे नहीं हो रही है और जिनका मिश्यूत किया जा सकता ऐसी कंपनियों को लाखों के संख्या में हमारी बंद किया है और हमारी चाहर विजेशी जो गवर्मेंट उनके साथ दूल एडिमेंट कर रही है जो कि जो यह टेक्स का प्राइट है यह का कंट्री को फा यह संत्र बहुत मजबूत था बहुत बढ़ा है और इसके बहुत सारे इसमें लूपोल्स है जो करेंगे तो हमारे लोगोंने वहां पर जाके किसनी इन्वेस्मेंट करी कहां से पैसा आया करी अगर वहां तो हम उसको डिटक कर सेक्ट हैं तो हम दूपी सरकारों को यह करेंगे तो हमारी गवर्मेंट मर्स्टीबर प्रेंट पर चार हो से 360 डिग्री पर काम कर रही है और हम इसको जल्द ही इस समय पर काम हो रहा है तेजी के साथ काम हो रहा है निशन रहने के अविशक्ता है कि अविशक्ता है तो कापी समय लग गया मेरे खाल से इनको इनको इती स्विट पर चलते रहे तो और पता नहीं कितने ऐसे ऐसे लीक साइंगे पर सब्सकार यह कैती रही काम हो रहा है चल जाए क्या काम हो रहा है वह क्रांस्परेंसी में यह क्या चींपिया कुछ नहीं पता कि इसने हमारे अलड़ी एग्सिंग लॉज है तो एक वो अंटी करॉप्शन लॉज है जो हमारे ओफिसर्ण है इनवल्ड इन चीजों में उनको इस बात का दर क्यू नहीं है कि अंटी करॉप्शन लॉज तो है इना इंडिया में उसकी एग्जिश्यूशन उसकी इंप्लि करोड की हो दर और थजा एक ही होनी चाहिए और वो तभी आएगी जब हमारे एग्सिस्टिंग और जो हमें चेंजिश्य आने है रिफॉंद आने उसमें तो टाइम लगेगा बिल्कु लेकिन जो एग्जिस्टिंग है आप उसको भी अज़िकली इंप्लिमेंट कर ले उसक सब्सक्राइब करने की अविशक्ता हा नहीं यह बात की बात है लेकिन जो मुझूद है उसे अगर सही तरीके से इंपलिमेंट करवाया चाहे तो काफियत तक तस्विर बदर सकती है तो उनकी सरकार में अगर 50 पैसे को जो लोग खा रहे थे करफ लोग खा रहे थे अपने पेट में हजम कर रहे थे उसको रोकने का काम किया जाता है तो यह समस्या तब की खतम हो जाती है और हमारा देशा जो डवलपिंग देश है वो डवलप बेज बन चुका होता लेकिन वो समस्या तब खतम नहीं जो कि जो उनकी नीती और जो नीय सही नहीं थी अज की सरकात एक प्रते अपने पास पेशिती है पूरा का पूरा जनता नहीं मिलता है क्यों عليه कि पिम किसाम का हो श्या हम लोग जंदन अगर में ज़ंड इनिक पेषड़ लिए हो क्यों हमारी कर रा दी जा थे किसरकारी तारी जा रिवे व हरी आदा से लिंक हरे है जो सरकारी करमचारी होते थे, उनको हमने सिस्टमें से हटाया और उसे करोणों की संख्या में ऐसे लोग जो पैसा कमा रहा थे गलत तरीके से वो हटे ए सिस्टम से और 80 रुपे की इसमें बचत हो रही है अब इसको इतना हमने लिमिट कर दिया है, उसको इतना हमने लिमिट कर दियाए कि आप ज़रूरी जो चीजे है उसमें तो ठीक है लेकिन अनावस में जहां आप प्रोड कर सेंगे जहां पर प्रोड कर सेंगे वहां पर इस चीज को रोकें उसको कम करें तो यह जो सरकार है इसकी जो करें आप हर संबब तरीका अपना रहे हैं इन लोगों पर लगाम लगाने के लिए जल्दी से आपका रेक्शन इसके बाद मैं आश्वनी राना जी के पास जाओंगी जल्दी से इसना कहना चाहते के राजीव ग्राणी जी मिजब बोला था इस बात को इंट्रस्टेक्शन तरके इसके काम भी किया था आज के दिन मोदी जी तो कुस बोलते ही नहीं है वो तो जी जी नहीं करते कि कोई पॉबलम भी है राजीव जी अखनॉलिज की पॉबलम उसको सौल भी किया लेकिन आज की जो प्रेजन करकार है वो इसनी अरोगेंट है वो इसनी इस फिल्द हुई दीगों की लिगो इसनी सेंसितिव है मुझे बोलने दीजिए प्लीज मैं आपक अगर आपके काम किया मुझे मुझे एक जनता बड़ा अच्छा लगता लॉट जैसे लिगा आए राजीव गांधी का एरा निकल जुका है वो पीरियड जा चुका है अप्टो मुझेदा पीडियर है मुझेदा जो सिचुएशन है मुझेदा जो सरकार है उन पर पुरा ध अगर हमें टेक्स चोरी को रोकना है तो हमें टेक्स हेवन कंट्री इसको लेकर किस तरह की कारवाई करने की अविशक्ता होगी आपको क्या लग रहा है अब जासे वी जैभी के प्रहका कह रहे थे कि हमारा वाक्ति बाफर क्सक और संदी हो रही है पर इसे जो पर नहीं है यह वहां पर किसी भी इंडियन का इन्वेस्टमेंट होता है यह इंडियन का वहां पर पैसा जाता है किसी कंपनी में इन्वेस्टमेंट होता है किसी प्रॉपर्टी में होता है सरकार बहुत अच्छा कर रही है लेकिन उसके साथ साथ इनके साथ संजी करनी पड़ेगी कि वह सारी डिटेल्स हमें मिलें सब्सक्राइब तबी ये सारी करेंवाई का फाइदा होगा। मिलकुल वियर जी आप क्या कहेंगे। बाकि में जब ट्रक्तिक हेवन कंट्रीज पर लगाम नहीं लगिए इस तरह के भर्श्ट लोगों पर लगाम नहीं लग पाएक़ बहुत मुश्किल होगा। और अगर टेक्स हेवन कंट्रीज को लेकर दुनिया की तरफ से कोई उचित कारवाई कोई ठोस कारवाई कोई सक्त कारवाई कर दी गई तो जाहिर दोर पर उसका सर फिर तमाम देशों पर पढ़ेगा टेक्स्षोरी बच पाएगी अगर उन्होंने 50 करोड का इन्होंने 50 करोड का इन्होंने 50 करोड कर देश के लिए तो उनसे कंसम 50 करोड के बदले इसे 5000 करोड रूपय वसूले जाने चाहिए अगर इस तरीके कारवाई होगी तो डर का माहल होगा और बोलता हूं के डर का माहल आट होना बहुत जरूरी है डर का माहल होगा तब ऐसे भस लो कंत्रॉल में आएंगे वरना एक कंत्रॉल में नहीं आएगे इतना लुक्तान कर होने करिये और साथी हम कहवाला जैसे कारोबारियों के उपर वे कंट्रोल लगा सकते हैं तो बिरूर हम इसमें सफल होंगे और हमारे बैंकिंग लॉट को भी थोड़ा हमको रिफॉर्म करने की आवश्यक्ता है संदीर दुबे जी वक्त की कमी है आप सभी लोग समय जली जली फाइनल कोमेंट चाहूंगे आप क्या कहेंगी जाते जाते सर कौन-कौन से एहम और सक्त कदम उठाया जाने की समय आवश्यक्ता है दुनिया के तो चली ठोड़ देते एक बार को अभी हिंदुस्तान क्या करें ताकि इस तरह के ब्रश्टाचार पर ऐसे ब्रश्टाधिकारियों पर ब्रश्टनेताव पर लगाम लगाई जा सके देश के साथ हो रहे इस धोके को रोका जा सके पर जितने भी देशें हैं सबको मिलके तो आना ही चाहिए लेकिन भारत के अंदर जो ब्रश्टाचारी लोग हैं उनकी संपत्टी जब कर और उनको फाकित की सजय का प्रवधान होना चाहिए ताकि एक संदेज जाए हम क्या होता कि ब्रश्टाचारी बड़े आराम से बच अब जनता की नियत सरकार से हग जाएगी तो आप किसको लिज करोगे आज भारत चंदर कठोर कड़े कारून के आउसकता है और जिसके वज़ज़ देशों से उतकर वर इजिए पर साथ आना होगा कोई कड़ा कदम उठाना होगा ठीक है सर विजी जल्दी से आपका फानल क क्या लग रहा है अब जिए शिल्दी मैंने कहां कि बेगे सरकार को एक आरवाई करने पड़ेगे और देखें आरवाई आई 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 आपका फानल कमेंट कैसे लगा आपको कैसे इस रोका जा सकता है कैसे टेक्सेवन कंट्री इसको कंट्रोल किया जा सकता है अच्छा सुझाव है स्वाती जी फानल कॉमेंट्स आपका क्या उमीद है इसमें चाहिए है लेकिन अग्शिक्ट इंक्शिक्रिप्लेमेंटेशन एक तरीका है और वो भी तरीका है नहीं लौग आएंगे पिए था बिंटेमेंटेशन नहीं तो कोई फाइदा निया नहीं नहीं आगी इंटेमे में पब्लिक का कि हम लोग पढ़ पाए ऐसा नहीं कि पनामा वाला वो सीट्रेटिव रखा हुआ हो अभी तक किसी को नहीं पता हुआ है तो वह दिखिली भी चाहिए उसमें की कमी है खेम चंड शर्मा जी क्या अश्वासन देना चाहेंगे आप कैसे आप लोग करेंगे और सुझाव अश्वनी राना जी की तरफ से रखा गया है उस पर क्या कहेंगे फाल कमेंट अब कर सब्सक्राइब कर रहे हैं दूसरी सब्सक्रार के साथ हम संबंदों को अच्छा करके उनके साथ हम सब्सक्राइब करेंगे और हम आने वाले समय में अपने सिस्टम को बैटर सर पाएंगे और ऐसे चोरों को हम काबूर में रखेंगे चले बहुत बहुत शुक्रिया देखने में बात होगी कि आपका इतावा कि सथ तक हकीकत में बदल पाता है उसके लिए फिलाल करना होगा इंतसाब बहुत शुक्रिया आप सभी खास में मेरे साथ इस चर्चा में जुने के लिए समय निकालने के लिए बहुत बहुत शुक उनका जीवन बदल सकता है, पहुत सारे लोग BPL देखा से, बिलो पोवर्टी लाइन से उपर लाए जा सकते हैं, बस मंचा की अविशक्ता है, इच्छा शक्ती की अविशक्ता है, मेरे साथ इस खाल सर्च में जो निकलिया अर्ट भी का बाद बाद शुक्रिया, आपने रही जनतंत्र फीवी के साथ, नबस्कार।